हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं Deepa Verma Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज में हैं और अभी कक्षा 10वीं के सामाजिक विज्ञान की तैयारी कर रहे हैं, है ना। तो इसी में हमारा क्या है, जो अध्याय 13 है इसका ये Part- 2 है, ठीक है। तो बच्चों अभी तक हमने क्या इकाई 3 के अंतर्गत क्या भारत के संविधान का निर्माण देख लिया था। अब हम क्या देख रहे हैं, संविधान शासन व्यवस्था का सामाजिक सरोकार, जिसमें हमने Part- 1 में क्या इसके संसद को समझा, लोकसभा राज्यसभा को समझा और राष्ट्रपति को देखा। तो आगे इसके लेक्चर में हम क्या देखने वाले हैं, संघीय शासन। संघीय शासन के कार्यपालिका, कार्यपालिका में क्या है, हमने राष्ट्रपति को देख लिया था। अब क्या देखेंगे, प्रधानमंत्री और उसके मंत्रिपरिषद, ये हमारा बचा हुआ था, ठीक है। तो ये क्या है हमारा चैप्टर, संविधान शासन व्यवस्था और सामाजिक सरोकार, ठीक है। तो चलो हमने क्या देख लिया था भाई, राजनीतिक संस्थान केंद्रीकरण विकेंद्रीकरण देख लिया था, विधायिका देख ली, राज्यसभा देख लिया, संसद के कार्य देख लिए, राष्ट्रपति देख लिया था, राष्ट्रपति की शक्ति है। अब आ गए हैं हम मंत्रिपरिषद और प्रधानमंत्री में, ठीक है। तो आज हम क्या देखने वाले हैं, इसको देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलो आगे हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। संघीय कार्यपालिका में क्या क्या आते थे भाई, राष्ट्रपति होते थे, प्रधानमंत्री होते थे और मंत्रिपरिषद, ठीक है। राष्ट्रपति को सहायता सलाह देने के लिए क्या अनुच्छेद चौ-, 74 में क्या कहा गया है, प्रधानमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद होगी। हमने इतना कुछ देख लिया था। आज क्या देखने हैं हमें, प्रधानमंत्री के कार्य और मंत्रिपरिषद के साथ उनका संबंध, ठीक है। चलो क्वेश्चन देखते हैं। ये क्या है, देखो प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं, अपने कैबिनेट के साथ क्या कर रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, है ना। तो ये की जो कैबिनेट है, कैबिनेट मतलब मंत्रिपरिषद, एक ग्रुप ऑफ संसद होता है जिसको जो क्या होते हैं प्रधानमंत्री के, जैसे हम लोग अपने स्कूल में होते हैं ना, हमारे फ्रेंड्स होते हैं, या अगर कैप्टन है या अलग अलग स्कूल्स में क्या समितियां बनती है, है ना, कुछ कुछ ग्रुप्स बनते हैं जो का-, स्कूल के कार्यक्रम, कार्यक्रम को देखते हैं, या कुछ, अ, फंक्शन होना है तो एक ग्रुप बनाया जाता है कि ये पूरे लोग इतने को मिलकर पूरे कार्यक्रम को संभालेंगे। सेम यही क्या है, देखो प्रधानमंत्री क्या है सेंटर बैठे, और ये राजनाथ सिंह हो गए, निर्मला सीतारमन है, है ना, ये सब क्या है, अमित शाह, ये सब क्या है भाई, एक गोल टेबल में बैठे, मतलब ये क्या है इनकी मंत्रिपरिषद। और मंत्रिपरिषद में जब बहुत छोटे लोग, मतलब समझ लो अगर मंत्रिपरिषद में 50 से 60 लोग हैं और इसमें से आप सिर्फ 10 लोगों को बहुत विभिन्न अधिकार, मतलब बहुत महत्वपूर्ण अधिकार दिए हो, विभाग दिए हो, जैसे इनको क्या है वित्त विभाग मिला है, है ना, इनको हमारा गृह मंत्री है, ये अब गृह मंत्री वर्तमान में, ये अभी रक्षा मंत्री है, है ना। तो ये क्या है, इनको हम क्या कहते हैं, कैबिनेट। क्या कहते हैं, कैबिनेट, जो प्रधानमंत्री के बहुत ज्यादा खास होते हैं और या उनके पास जो महत्वपूर्ण विभाग होते हैं, तो उनके क्या है 10-15 लोगों की एक कैबिनेट बनती है जो टेबल में बैठ के निर्णय करती है कि हमें एक्चुअली करना क्या है। तो एक्चुअली सरकार बोला जाए तो ये कैबिनेट होती है। मंत्रिपरिषद में 50 से 100 लोग होते हैं, लेकिन जो एक्चुअल सरकार चलाती है, जो शासन का नियम बनाती है, वो कौन होती है, यही कैबिनेट होती है, ठीक है। तो ये क्या है, जो कैबिनेट होती है वो मंत्रिपरिषद का छोटा सा भाग होती है, ठीक है मेरे बच्चों। चलो अब हम आते हैं प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद में, ठीक है। क्वेश्चन अगर पूछा जाए आपके इसमें क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, तो क्वेश्चन क्या होंगे, मंत्री, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री के कार्य लिखिए, या प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद के संबंधों को बतलाते हुए प्रधानमंत्री के कार्यों का विवरण कीजिए, ठीक है। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है भाई? अभी हमारे वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है बताइए? नरेंद्र दामोदर दास मोदी, ठीक है। ये क्या है? हमारे प्रधानमंत्री, ठीक है। तो इनकी नियुक्ति कौन करता है, ठीक है। या बोला जाए तो प्रधानमंत्री चुनते कैसे हैं? तो हमने पिछले देखा था जब हम राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव देख रहे थे, तो प्रधानमंत्री क्या होते हैं? होते हैं लोकसभा या राज्यसभा से हो सकते हैं। लोकसभा से आएंगे तो क्या होंगे? जनता के द्वारा चुना हुआ सांसद होंगे, या राज्यसभा से होंगे तो क्या है? राज्य विधायिका से भेजे हुए सांसद होंगे, है ना। तो जिनको फिर जब सरकार में जिनको बहुमत होती है, ठीक है, सांसद लोकसभा में, राष्ट्रपति क्या है, उनके एक नेता को क्या करते हैं? प्रधानमंत्री बनाते हैं। या अगर किसी को बहुमत प्राप्त नहीं है तो राष्ट्रपति की स्वयं एक शक्ति होती है कि वो किसी को प्रधानमंत्री बनाए, फिर उसको कहे कि आपको संसद में क्या करना है, आपको अपना बहुमत साबित करना है, ठीक है। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है भाई? राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। चलो, और राष्ट्रपति फिर प्रधानमंत्री क्या करता है? फिर अपने मंत्रिपरिषद की क्या करता है, वो रचना करता है, ठीक है। तो एटलीस्ट प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा, मंत्रिपरिषद की नियुक्ति प्रधानमंत्री के द्वारा, ठीक है। तो जो मंत्रिपरिषद होंगे ये क्या होंगे? प्रधानमंत्री के ग्रुप ऑफ फ्रेंड होंगे जिनको वो बनाया गया या उनकी सरकार से हो गया। जैसे अभी केंद्र में क्या है, भाजपा की सरकार है, तो मंत्रिपरिषद में सभी लोग कहाँ के होंगे? भाजपा के होंगे, ठीक है। छत्तीसगढ़ में क्या है, कांग्रेस की सरकार है, तो हमारे जितने मंत्रिमंडल होंगे वो क्या है, कांग्रेस से होंगे, ठीक है। तो जिसकी सरकार होती है उसी की क्या बनती है, मंत्रिमंडल बनता है, ठीक है। चलो अब आगे देखिए प्रधानमंत्री के अधिकार व कार्य को। तो सबसे पहला होगा मंत्री मंत्री परिषद के अन्य मंत्रियों का चयन करना, ठीक है। तो जितने भी मंत्री परिषद होंगे, मंत्रिमंडल की रचना होगी, वो किसके द्वारा होगी? प्रधानमंत्री के द्वारा होगी, है ना। केवल राष्ट्रपति है जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा, ठीक है। उसके बाद अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करते हैं? प्रधानमंत्री, ठीक है। उसके बाद उन्होंने मंत्रियों की नियुक्ति कर ली, फिर वो क्या करेंगे? विभागों का बंटवारा करेंगे, विभिन्न विभागों और मंत्रियों की नीतियों का समन्वय करेंगे। क्या करेंगे? विभागों का बंटवारा करेंगे, विभिन्न मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा कर उनके कार्य का तय करना। अब जो कार्यों को तय किया तो उनके में समन्वय करना पड़ेगा, जैसे वित्त विभाग को रक्षा विभाग से, रक्षा विभाग को कुछ पैसे चाहिए तो बजट में क्या करेंगे, उसको डलवाएंगे, है ना। अगर हमें क्या क्या ट्रांसपोर्ट चाहिए तो उसके लिए क्या है, वित्त में व्यवस्था करेंगे। तो ये सभी क्या है, जो मेन विभाग होते हैं उनके भी समन्वय का करने का काम कौन करता है? प्रधानमंत्री, ठीक है। मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता करेगा, जैसे हमने देखा था, है ना, कि, कि मंत्रिपरिषद पूरी बैठी है तो इसके बीच में कौन है? प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री क्या होते हैं? मंत्रिपरिषद की बैठकों की क्या करते हैं? वो अध्यक्षता करते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। प्रधानमंत्री योजना नीति आयोग के प्रधान होते हैं। जो नीति आयोग है, है ना, उसका पहले क्या था? योजना आयोग, अब वो क्या बन गया? नीति आयोग। तो नीति आयोग क्या है? एक गवर्नमेंट की एक संस्था है जिसका क्या अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, ठीक है मेरे बच्चों। तो ये सब क्या है? प्रधानमंत्री के अधिकार व कार्य। जब वो क्या है, लोकसभा का नेता होता है, जो की सरकार कहाँ बनती है? लोकसभा में, है ना। चुनाव क्या होता है? लोकसभा के होते हैं। राज्यसभा के लोग क्या है, राज्य विधायिका से चुन के जाते हैं। तो जो सरकार बनती है वो लोकसभा से बनती है। तो लोकसभा का नेता किसको कहते हैं? हम प्रधानमंत्री को। तो प्रधानमंत्री के कार्य क्या होंगे? मंत्रियों का चयन करना, उनके मध्य विभागों का बंटवारा करना, प्रत्येक विभागों में समन्वय स्थापित करना, लोकसभा का नेता होना, पूरे सरकार का प्रतिनिधित्व बनना, राष्ट्रपति के साथ समन्वय स्थापित करना, ये सब कार्य किसके होंगे? प्रधानमंत्री के। तो इसको दो दो लाइन में आपको लिखना है और इस स्ट्रक्चर को बनाना है। ये क्वेश्चन आएगा तो आपको इस स्ट्रक्चर को हंड्रेड परसेंट बनाना है, फिर मंत्रिपरिषद के बारे में दो दो तीन तीन लाइन लिख देनी है, ये आपका आंसर होगा, ठीक है। इसको अच्छे से समझना है, है ना। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के कार्य आपको करके ही जाना है, ठीक है। चलो आगे क्वेश्चन देखते हैं। अब आ गए क्या हम अपने सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट क्या है? चीफ जस्टिस ऑफ हमारा सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। तो आपको मेरे को बच्चों कमेंट में करके बताना है कि अभी सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कौन है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है, ठीक है। आप मुझे कमेंट में उनके बारे में लिख के बताएंगे, ठीक है। तो चलो अब हम आते हैं सर्वोच्च न्यायालय में। हमने क्या देखा, न्याय कानून कौन बनाती है? विधायिका। उसको पालन कौन करवाती है? कार्यपालिका। अब उसको न्याय कौन देगी अगर कुछ गलती हुई तो? क्या है तीसरा स्तंभ, क्या है? न्यायपालिका। तो अभी हम किसके अपने तीसरे स्तंभ के बारे में पढ़ेंगे, क्या है? न्यायपालिका, ठीक है। तो न्यायपालिका की बात की जाए तो ये ऐसा पिरामिड स्ट्रक्चर होता है जिसमें हमारे देश का क्या है, एक सर्वोच्च न्यायालय है, उसके बाद हर राज्य का अपना क्या है, उच्च न्यायालय होता है, फिर हर जिला में क्या जिला अदालत होते हैं और हर जिले में क्या होती है, अधीनस्थ न्यायालय, ठीक है। तो इनकी संख्या सबसे ज्यादा होती है, है ना। उसके बाद जिला न्यायालय प्रत्येक जिला में होगा, फिर राज्य क्या जितने हमारे राज्य होंगे उनके राज्य, और सर्वोच्च न्यायालय पूरा देश का क्या होगा, एक होगा। तो हमारे देश का सर्वोच्च न्यायालय कहाँ है भाई? दिल्ली में। हमारे राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ है भाई? बिलासपुर में। तो आपको मुझे कमेंट में हमारे देश के मुख्य न्यायाधीश का नाम और हमारे राज्य के मुख्य न्यायाधीश का नाम बताना है, ठीक है बच्चों, ठीक है। तो ये क्या एक पिरामिड स्ट्रक्चर होता है जो ये बताता है कि निचले स्तर पर क्या कौन सी अदालतें होती है और सर्वोच्च स्तर पर। तो सबसे सर्वोच्च क्या है? सर्वोच्च न्यायालय। तो इसके जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वो पूरे भारत के क्या कहते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, भारत का मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, जिनका नाम आपको मुझे कमेंट में बताना है, ठीक है। तो चलो अगर भर, इसके स्ट्रक्चर की बात की जाए तो भारत का उच्च न्यायालय एक होगा, ठीक है, जो कहाँ है हमारा भाई, दिल्ली में, है ना। तो चलो इनके क्या है, इनके सभी फैसले अदालतों को मानने पड़ते हैं, जितने सभी नीचे अदालत है, इन्होंने किसी कोई फैसला कर दिया या कोई अधिकार बता दिया है ना, कोई वर्डिक्ट बता दिया, तो इसको क्या सभी अधीनस्थ न्यायालय को क्या मानना पड़ता है, ठीक है। यह उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की तबादला कर सकता है, जो उच्च न्यायालय में है जितने भी है ना, उनको क्या कर सकता है, ये एक जगह से दूसरी जगह भेज सकता है या राष्ट्रपति को सिफारिश कर सकते हैं, ठीक है। या किसी अदालत का मुकदमा अपने पास मंगवा सकता है। अगर सर्वोच्च न्यायालय को लगता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है तो ये उच्च न्यायालय में ना होकर क्या हो चाहिए, सर्वोच्च न्यायालय में आना चाहिए। जैसे कभी कभी आरक्षण के मामले पे क्या होता है, वाद विवाद चलता है, केस दायर होते हैं, तो ये आरक्षण का मामला केवल एक राज्य में नहीं हो सकता, क्या होता है ये पूरे देश की राजनीति में आ जाता है। तो तब क्या हो सकता है कि सर्वोच्च न्यायालय क्या कहे, उच्च न्यायालय से इस जो आ, कार्यवाही चल रही है उसको क्या करता है, सर्वोच्च न्यायालय में मंगा सकता है, ठीक है। या किसी एक उच्च न्यायालय में चल रहे मुकदमे को दूसरे उच्च न्यायालय में भिजवा सकता है। या ऐसा लगता है कि जैसे छत्तीसगढ़ में कोई चल रहा है मामला, है ना, तो उसको लगता है कि यहाँ उतनी अच्छी कार्यवाही नहीं हो सकती, या यहाँ कुछ ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं जिसकी वजह से ये इसके क्या है, बाकी चीजों को बाधा हो सकती है, तो वो क्या करेगा, इस केस को क्या कर सकता है, दूसरे राज्य में उसको स्थानांतरित कर सकता है। तो ये सब शक्तियां किसकी हो गई भाई, सर्वोच्च न्यायालय की, ठीक है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय कहाँ है, दिल्ली में, और पूरे भारत का क्या है, एक ही सर्वोच्च न्यायालय। उसके बाद क्या है, उच्च न्यायालय। उच्च न्यायालय क्या है, अपना हर एक राज्य का उच्च न्यायालय होगा। आपको मुझे ये बताना है कि टोटल भारत में कितने उच्च न्यायालय, ठीक है। चलो, निचली अदालतों के फैसले पर की गई अपील की सुनवाई करता है, जैसे जिला न्यायालय हो गया, अधीनस्थ न्यायालय, तो क्या है, जो कार्यवाही होती है, जो हमारे कानून चलते हैं, वो पहले अधीनस्थ न्यायालय में हो सकते हैं, वहां अगर काम नहीं बना तो फिर क्या होगा, ये न्याय लेने के लिए जिला अदालत आएंगे, जिला अदालत में काम नहीं बना तो फिर क्या होता है, उच्च न्यायालय। तो ऐसा क्या स्ट्रक्चर चलता है, ठीक है, एक गए फिर ऊपर फिर ऊपर, ये क्या फिर बनता है हमारा पिरामिड, ठीक है। मौलिक अधिकारों के बहाल करने के लिए रिट जारी कर सकता है, तो मौलिक अधिकारों के संबंध में रिट कौन जारी कर सकता है भाई, उच्च न्यायालय भी कर सकते हैं। राज्यों के क्षेत्राधिकार में आने वाले मुकदमों का निपटारा कर सकते हैं, जैसे छत्तीसगढ़ राज्य में किसी भी प्रकार का क्या होगा, कोई भी वाद विवाद होगा राज्य में कुछ भी तरीका का, तो वो अंतिमतः किसमें जाएगा, उच्च न्यायालय। और उसके बाद जब बहुत बड़ी घटना हो जाएगी या ऐसा हो सकता है कि उच्च न्यायालय में नहीं हो पा रहा है, तब वो फिर कहाँ जाएगा, सर्वोच्च न्यायालय में। तब तक अगर पूरे राज्य के अंदर का क्षेत्राधिकार किनका होता है, उच्च न्यायालय का, ठीक है। उच्च न्यायालय के बाद आते हैं जिला अदालत। जिला जिले में दायर मुकदमों की सुनवाई करना, निचली अदालतों के फैसले पर की गई अपील की सुनवाई करना, गंभीर किस्म के आपराधिक मामलों का निपटारा, ये सब किसके अंतर्गत आता है, जिला। फिर अंतिम आते हैं अधीनस्थ न्यायालय, जो फौजदारी और दीवानी मुकदमों पर विचार करती है, ये विचार करती है। उसके बाद अगर लगता है कि यहाँ का छोटे मोटे मामले यहीं जाते हैं, फिर लगता है कि अगर यहाँ मामले नहीं है तो वो फाइनली कहाँ जाएंगे, जिला अदालत, ठीक है। तो ये क्या है, पूरे हमारे न्याय व्यवस्था का स्ट्रक्चर है, जो क्या है, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, जिला न्यायालय, अधीनस्थ न्यायालय, ठीक है। ये स्ट्रक्चर है। आपको कोई भी अगर न्यायालय का आता है तो आपको ये स्ट्रक्चर बना देना है। अगर सभी न्यायालयों के बारे में लिखिए बोलना तो ये इस टाइप का टेबल बना देना है, या तो फिर एक क्वेश्चन आएगा सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार, ठीक है। तो सर चलो सर्वोच्च न्यायालय का भी देखते हैं। प्रश्न है क्या, सर्वोच्च न्यायालय के शक्तियों का वर्णन कीजिए। आपको क्या प्रश्न पूछा गया भाई, सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियों का वर्णन करें, ठीक है। तो आपको इसमें पूरा बताना है कि सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां क्या हैं, उनको क्या क्या अधिकार दिए गए हैं, ऐसा कौन कौन से क्षेत्र है जिसमें केवल सर्वोच्च न्यायालय के पास हम जा सकते हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, ऐसे वाद विवाद जो देश के अन्य न्यायालयों में नहीं, केवल सर्वोच्च न्यायालय में जाते हैं। तो ये क्या है, प्रारंभिक मतलब केवल प्राइमरी, मतलब बोलते हैं ना मेरा ही अधिकार है, तो उनका प्रारंभिक अधिकार है कि अगर इस संबंधित कुछ भी आता है वो केवल किसके पास जाएगा, सर्वोच्च न्यायालय। तो इसमें सबसे पहला क्या है, राज्यों के मध्य विवाद। जैसे केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच कुछ भी अगर मतभेद हो गया तो न्यायालय सुलझाएगी। तो केंद्र और राज्य के बीच क्या हम बोलेंगे क्या छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय करेगा, तो केंद्र वाला केंद्र है ना भाई, वो ऊपर है, तो इसीलिए राज्य और केंद्र के बीच का मामला होगा वो कौन सुलझाएगा, सर्वोच्च न्यायालय। दो राज्यों के बीच कोई है तो भाई हम किसी एक राज्य में नहीं जा सकते। अगर मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच कुछ लड़ाई हुई, कुछ वाद विवाद हुआ, तो क्या वो सर्वोच्च न्यायालय छत्तीसगढ़ के उच्च न्यायालय में जाएगा या मध्य प्रदेश के न्यायालय में, इसलिए इसको क्या किया गया, सर्वोच्च न्यायालय को दिया गया। या एक साइड दो राज्य हैं, संघ एक साइड केंद्र है, तो इन सभी की चीजों में क्या होगा, जो भी वाद विवाद होगा, जो भी कार्यवाही होगी वो कहाँ होगी, सर्वोच्च न्यायालय में, ठीक है। तो ऐसा वाद विवाद जिसमें एक और संघीय शासन एक या अधिक राज्य हो, दो या दो से अधिक राज्य हो, संघीय सरकार एक और अधिक राज्यों के बीच वाद हो, मतलब समझ लीजिए जहां पे संघ आएगा, केंद्र या राज्य, ठीक है, तो ये सभी कहाँ जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। या मौलिक अधिकारों से संबंधित वाद विवाद, नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए सर्वोच्च न्यायालय को समुचित कार्रवाई करने की शक्ति है। अगर किसी भी टाइप का मौलिक अधिकार है, हमें कितना छह प्रकार के मौलिक अधिकार प्राप्त है, है ना, संविधान के भाग तीन में, तो इससे संबंधित कुछ भी अगर आपको आता है, है ना, तो क्या है, आज इसकी कार्रवाई डायरेक्ट कहाँ जा सकती है, हमारे सर्वोच्च न्यायालय में, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, अपीली क्षेत्राधिकार, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय देश का सबसे बड़ा अंतिम अपीली न्यायालय है। उस क्षेत्राधिकार के तहत सर्वोच्च न्यायालय को निम्न अपील सुन, सुनने का अधिकार है। संवैधानिक अपीलें, दीवानी अपीलें, फौजदारी, विशेष अपीलें। जैसे कभी कभी कहते हैं ना कि मैं तेरे को सुप्रीम कोर्ट तक लेके जाऊंगा, तू जमीन के में क्या है, मैं तेरे को उस न्यायालय तक खींच के जाऊंगा, मैं तेरे को सुप्रीम कोर्ट में देख लूंगा। तो कभी कभी क्या होता है, जैसे अगर उच्च आप जिला न्यायालय गए, जिला न्यायालय से उच्च न्यायालय गए राज्य के, ठीक है, अगर वहां भी आप केस हार गए तो क्या है, आप क्या है सर्वोच्च न्यायालय में भी जा सकते हैं। तो क्या है, कार्यवाही ऐसी कर चलती है। तो इसलिए क्या है, ये क्या है अपीली। आपने अगर उच्च न्यायालय के फैसले से आप संतुष्ट नहीं है तो क्या कर सकते हैं, उस सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकते हैं। तो ये सब क्या है, उनके अपीली अधिकार के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। परामर्शी क्षेत्राधिकार, तो क्या है, राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए क्या होती है, सर्वोच्च न्यायालय कुछ कुछ चीजों पे सलाह दे सकती है। इसीलिए क्या है, राष्ट्रपति कुछ न्यायिक मामलों में भारत के सर्वोच्च न्यायालय से सलाह ले सकते हैं, ठीक है। संविधान की धारा एक सौ तिरालीस के अनुसार ये अनुच्छेद होगा, ठीक है। यदि राष्ट्रपति किसी संवैधानिक या कानूनी प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेना चाहते हैं तो राष्ट्रपति को परामर्श दे सकता है, तो ये सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार है, ठीक है। न्यायालयिक पूर्वावलोकन संबंधित क्षेत्राधिकार सर्वोच्च न्यायालय के संसद एवं विधानसभाओं के द्वारा निर्मित विधियों और प्रशासनिक निर्देशों की वैधता को जांच करने का अधिकार है। मतलब जैसे संविधान संसद ने कोई नियम बनाया, विधायिका विधायिका ही नियम बनाती है, कानून बनाती है, तो अगर विधायिका ने कुछ कानून बनाए तो उसकी न्यायिक रूप में परिप्रेक्ष्य में उसको देखना किसका काम होता है, न्यायालय का। तो उसी को बोलते हैं न्यायालयिक पूर्वावलोकन। मतलब अगर कानून बन गया है तो उसको एक बार न्यायालय ये जांच कर सकता है कि ये सभी लोगों के लिए सही है, किसी मौलिक अधिकार का हनन नहीं हो रहा है। जैसे आरक्षण का मामला, ठीक है, आरक्षण के मामले में क्या किया, केंद्र सरकार ने कोई नियम लाया, ठीक है, तो इसका अधिकार है सर्वोच्च न्यायालय का कि वो देखे कि जो आरक्षण लाया गया है वो सभी के लिए सही है कि नहीं, किसी इस एक वर्ग को विशेष को तो लाभ नहीं हो रहा है, किसी एक वर्ग को उससे हानि तो नहीं हो रही है। तो इसको अगर जांच पड़ताल करना ही क्या है, न्यायालय का अधिकार है, और इसी को हम क्या कहते हैं, न्यायिक पूर्वावलोकन, ठीक है। तो ये क्या है, किसका अधिकार है, सर्वोच्च न्यायालय का। ये क्या होता है भाई, संसद के द्वारा कोई भी कानून बनाया गया है तो उसको न्यायालय क्या कर सकती है, एक बार उसका दिशा निर्देशों को चेक कर सकती है, ठीक है।
अगला है अभिलेखी न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अभिलेख न्यायालय है, अर्थात उसके समस्त निर्णय अभिलेख लिखित रहते हैं तथा प्रकाशित किए जाते हैं। इन्हें अभिलेखी रूप में रखा जाता है। अधीनस्थ न्यायालयों के सम्मुख इस निर्णय की नजीर उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। मतलब क्या है, जैसे कभी किसी संविधान में कहा दिया गया कि मौलिक, जैसे क्या संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया था, है ना, वैसे क्या है विदेश घूमने का अधिकार, किसी को अगर आप विदेश जाने से नहीं रोक सकते, तो एक केस में क्या कहा था सर्वोच्च न्यायालय कि, कि विदेश जाने का अधिकार लोगों का मौलिक अधिकार है, ठीक है। तो अगर किसी कभी ऐसी कोई प्रॉब्लम होती कि किसी को बाहर जाने से रोका जाता है तो उच्च न्यायालय हो, जिला न्यायालय में, हम उस सर्वोच्च न्यायालय के क्या है जो फैसले है उसको अब उदाहरण दे सकते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय में अपने इस फैसले में कहा था कि विदेश जाने का अधिकार क्या है, लोगों का मौलिक अधिकार है, हमारे भारतीय देशों का मौलिक अधिकार है, तो हम किसी भी व्यक्ति को बाहर जाने से वंचित नहीं कर सकते। ये क्या होगा, एक उदाहरण होगा। तो इसीलिए क्या है, जब सर्वोच्च न्यायालय के कोई भी फैसले होते हैं, वर्डिक्ट होते हैं, उसको क्या करते हैं, हम लिख के रखते हैं बुक में। तो क्या लिखा हुआ मतलब अभिलेख, क्या अभिलेख हो गया मतलब क्या है, हमें अगर किसी और केस में है तो उसका हम क्या करते हैं, रेफरेंस ले सकते हैं, है ना। जैसे आपके बुक में कुछ उदाहरण होते हैं, आप कोई उत्तर लिखते हो तो किसी का रेफरेंस देते हो ना, इस उदाहरण ऐसा हुआ था तो वही है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसले दिए हैं तो उसी को क्या है, हम उदाहरण स्वरूप उच्च न्यायालय या जिला न्यायालय में क्या है उसको प्रस्तुत कर सकते हैं, ठीक है। अन्य कार्य देखोगे तो अपने अधीनस्थ न्यायालयों के निरीक्षण करना, अपने तथा अधीनस्थ कर्मचारियों के अधिकारियों की सेवा शर्तों का ध्यान करना, न्यायालय की अवमानना करने पर किसी भी को दंड करना, तो ये सब कार्य क्या है, सर्वोच्च न्यायालय के एक कार्य है, ठीक है। तो आपको इसको पूरा लिखना होगा, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के में थोड़ा सा लाइन बताएंगे, उसके बाद ये छह अधिकार जो भी है, अभिलेखी अधिकार हो गया, जिसमें क्या है हम सुप्रीम कोर्ट के जो भी इतने भी अधिकार कार्य हैं उसको लिख के रखते हैं, फैसले उसको लिख के रखते हैं, पूर्वावलोकन जो भी विधायिका ने कानून बनाया है उसका जांच पड़ताल करना, राष्ट्रपति को सलाह देना, ठीक है, अपीली अधिकार का उच्च न्यायालय से है, जिला न्यायालय से हम क्या कर सकते हैं, सर्वोच्च न्यायालय जा सकते हैं, और प्रारंभिक क्षेत्राधिकार जिसमें क्या है राज्यों के मध्य कुछ भी वाद विवाद होता है तो वो सर्वोच्च न्यायालय के पास जाएगा, और मौलिक अधिकार संबंधित चीजें होंगी तो भी क्या सर्वोच्च न्यायालय के पास जाएगा, ठीक है मेरे बच्चों। तो इसको पूरा आपको ऐसे फ्रेम करना होगा, ठीक है। चलो आगे जाते हैं, हमारा भारत का निर्वाचन आयोग, ठीक है। तो हमारे निर्वाचन आयोग की बात की जाए तो भारत का एक प्रमुख निर्वाचन आयोग होते हैं और उनके उनको उनके साथ क्या होता है, तीन अन्य आयुक्त होते हैं, ठीक है। तो निर्वाचन आयोग कितना, चार लोगों से मिलकर बनता है, जिसमें वन प्लस थ्री होते हैं। इनका कार्य होता है तो क्या होता है, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्य विधायिकाओं की क्या करना है, चुनाव करवाना, ठीक है। सेम राज्यों में एक राज्य निर्वाचन आयोग होती है जो राज्यों के अंतर्गत नगर पालिका और पंचायतों का क्या करती है, चुनाव बनाती है, चुनाव करवाती है, ठीक है। राज्य विधायिका की बात की जाए, विधानसभा की चुनाव की बात की जाए तो ये क्या है, भारत के निर्वाचन आयुक्त में आता है, ठीक है। लेकिन राज्यों के अंतर्गत नगर पालिका हो गया, पंचायत का जो चुनाव है वो राज्य निर्वाचन आयुक्त देखता है, ठीक है। अगर निर्वाचन आयोग के कार्यों की बात की जाए तो क्या है, मतदाता सूची तैयार करना, राजनीतिक दलों को मान्यता देना, जैसे भाजपा है, कांग्रेस है, इसी प्रकार अन्य राजनीतिक दल बनते हैं। जैसे हमारे छत्तीसगढ़ में क्या बना, जोगी जी का कांग्रेस बना था, है ना, तो जोगी जी का ग्रुप बना। तो इसी से मान्यता देना कि कौन से कौन से दल को हमें राजनीतिक राज्य मान्यता देना है, केंद्र में मान्यता देना है, तो इसका पूरा काम कौन करता है, राज्य निर्वाचन आयोग, ठीक है। चुनाव चिन्ह आवंटित करना, निर्वाचन की व्यवस्था करना, चुनाव आचार संहिता करना। चुनाव के समय क्या होता है, कुछ रूल रूल ऑफ कंडक्ट आते हैं कि आपको उम्मीदवारों को क्या करना है, क्या नहीं करना है, किस दिन से चुनाव होगा, किस दिन मतदाता सूची आती है, मतदाता सूची में नाम जोड़े जाते हैं, मतदान होता है, वोटिंग वोटिंग मतलब उसके बाद फिर गणना की जाती है, फिर घोषणा की जाती है कौन जीता है कौन हारा है। तो ये सब कार्य किनका होता है, चुनाव आयोग, ठीक है। संसदों और विधायकों की योग्यता के संबंध में राष्ट्रपति और राज्यपाल को परामर्श देना। अगर कोई ऐसा है सांसद या विधायक जो गलत तरीके से चुन गया है तो उनके क्या करना, फिर से चेक करना कि ये सही है कि नहीं है, इसके ऊपर जो आरोप लगा है वो सही कि नहीं है। उसके बाद वो क्या करते हैं, राष्ट्रपति और राज्यपाल को सलाह देते हैं या बताते हैं कि हाँ इसका चुनाव सही था, इसने सही तरीके से आया, या पता चलता है कि इसने अपनी झूठी संपत्ति बताई है या इसने गलत तरीके से लोगों को पैसे देके वोट जीते, तो क्या कर सकती है चुनाव आयोग इन सबकी जांच करती है, ठीक है। उम्मीदवारों की खर्च का सीमा अनुपालन करवाना, मतलब ये बताना कि अगर विधानसभा में हो तो आप 10 लाख का खर्चा कर सकते हो, सांसद बनने वाले तो 25 लाख का खर्चा कर सकते हो। तो ये सब चीजें क्या कौन निर्धारित करता है, चुनाव आयोग, ठीक है। चुनाव रद्द करवाना, उपचुनाव करवाना, मतदाताओं का प्रशिक्षण करना, प्रशिक्षण करना, तो ये क्या जैसे एक लगता है कि कहीं चुनाव गड़बड़ी हो रही है या किसी चुनाव क्षेत्र में बहुत ज्यादा मारपीट हो गया, लोग पैसे दे के वोट खरीद रहे हैं, तो क्या कर सकता है, चुनाव रद्द करा सकता है। या किन्हीं कारणों से क्या हो गया, दो साल बाद कोई विधायक की मृत्यु हो गई, तो क्या सकता है वहां फिर से हमें विधायक चुनना है, तो इसको क्या कहते हैं, उपचुनाव। तो ये सभी कार्य क्या है, भारत के निर्वाचन आयुक्त के कार्य है। सेम चीजें क्या होगी, राज्य निर्वाचन आयुक्त का कार्य होगा। राज्य निर्वाचन आयुक्त क्या करता है, नगर पालिकाओं मतलब शहरों के अंतर्गत और पंचायतें, इन सबका चुनाव करवाता है। और राज्य के अंदर, केंद्र के अंतर्गत राज्यसभा हो गया, लोकसभा हो गया, राज्य विधायिका, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इन सब का चुनाव किसके द्वारा होता है, भारत के मुख्य निर्वाचन आयोग के द्वारा, ठीक है। तो बच्चों इसको चैप्टर को हमने खत्म किया अपने अध्याय तेरह को, ठीक है। ये ये जो चैप्टर्स थे पूरे छह मार्क्स के क्वेश्चन वाले थे। तो अगर आपने ये पूरे दोनों वीडियो अध्याय बारह और अध्याय तेरह के दो पूरे चैप्टर्स को अच्छे से करोगे तो आपका छह मार्क्स का पक्का है, है ना। इसके प्रश्नों को अच्छे से देखो, आंसर को लिखने की प्रैक्टिस करो, सुनो फिर लिखने की प्रैक्टिस करो। जितनी बार चीजें आप सुनते हो, जैसे गाना होता है ना, बार बार सुनने से आपको याद हो जाता है, सेम चीजें इसको अगर बार बार सुनते रहोगे दो से तीन बार तो आपको आसानी से चीजें याद हो जाएंगी और आप क्या है आंसर लिखने की प्रैक्टिस कर लोगे, ठीक है। तो बच्चों हम अगले अपने अध्याय में नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। तब तब तक आप अपने अच्छे से तैयारी करते रहो और क्या है रिटर्न प्रैक्टिस लगातार करते रहो, ठीक है मेरे बच्चों। बेस्ट ऑफ लक और अपनी तैयारी इसी तरह करते रहो।